Hello my dear students, I hope you all are fine. So students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बीएड के फोर्थ सेमेस्टर का जो आपका पेपर टू है उसकी आंसर की को। सारे क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे लाइन वाइज। सो uh, जो पीडीएफ है थोड़ी सी ब्लर्ड है, बट स्टिल मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो क्वेश्चन नंबर वन है उसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू में। भारत में माध्यमिक स्तर पर नवोदय विद्यालयों की स्थापना का सुझाव, ठीक है कि भारत में जो नवोदय विद्यालय हैं उनकी स्थापना की जाएगी, उसका सुझाव किस कमेटी ने दिया था? सो स्टूडेंट्स, वो दिया था कोठारी आयोग के द्वारा दिया गया था। त्रिभाषा सूत्र को सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? त्रिभाषा सूत्र जो है उसे कोठारी कमीशन आयोग ने सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1992 में राष्ट्रीय आय का कितना प्रतिशत शिक्षा में व्यय करने का प्रस्ताव दिया गया था? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छः प्रतिशत। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1992 में प्राथमिक शिक्षा को कब तक सर्वसुलभ बनाने का लक्ष्य रखा गया था? सो स्टूडेंट्स, जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका जो आंसर है इसमें मुझे थोड़ा सा डाउट है, तो आप इसे गूगल पे सर्च कर लेना तो हो सकता है कि आपको मिल जाए। नेपटेल यानी कि एन पी टी ई एल जो है इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। सो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि national programme on technology enhanced learning जो है वो आपका एन पी टी ई एल जो है इसका फुल फॉर्म होता है। शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है वह व्यक्तियों के डैश का विकास करना है। किस चीज़ का विकास करना है व्यक्तियों के? सो जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके व्यक्तित्व यानी कि उनकी पर्सनैलिटी का विकास करना ही जो शिक्षा है उसका मेन मोटिव होता है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के अनुसार किसी विशेष कक्ष में बालक का प्रवेश किस आधार पर प्रस्तावित है? सो स्टूडेंट्स, इसका जो आंसर है वो होगा बच्चों की उम्र पर। शिक्षक शिक्षा में इंटर्नशिप कार्यक्रम किसकी सहायता के लिए प्रदान किया जाता है? सो स्टूडेंट्स, जो क्वेश्चन नंबर नाइन है इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रशिक्षण कार्यक्रम में छात्र शिक्षक, जो student teachers in training programme, जो आपके बीएड के स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए जो इंटर्नशिप का कार्यक्रम है उनकी सहायता के लिए चलाया जाता है।
जिला स्तर पर निम्नलिखित में से किस संस्थान को प्राथमिक एवं प्रारंभिक विद्यालयों में सेवाकालीन शिक्षक शिक्षा की जिम्मेदारी सौंपी गई है? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो डाइट है उसे सौंपी गई है। Now students, question number one से लेकर टेन तक हम कवर कर चुके हैं। अब हम आगे के क्वेश्चंस को करेंगे। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के अनुसार छात्र शिक्षक जो अनुपात है वह क्या होना चाहिए? एक शिक्षक पर कितने बच्चे होने चाहिए? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है वन इस टू थर्टी। परीक्षा में सुधार का मुख्य लक्ष्य क्या होता है? सो, परीक्षा में सुधार के जो मुख्य लक्ष्य हैं वे ये उपयुक्त सभी होते हैं, यानी कि विश्वसनीयता को बढ़ाना, वैधता को बढ़ाना, मूल्यांकन को एक सतत प्रक्रिया बनाना। डेलर्स रिपोर्ट के अनुसार शिक्षा के चार स्तंभों में निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा का आधार नहीं है? Now students, question number thirteen का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि खुश रहना सीखना। भारत में सर्वप्रथम किस आयोग ने ग्रामीण विश्वविद्यालयों की स्थापना का सुझाव दिया था? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने। निम्नलिखित में से कौन विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग 1948 का अध्यक्ष था? सो, इसका आंसर आप बता सकते हैं। हो सकता है कि इसका आंसर आपको पता हो, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये मैंने अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस में भी डिस्कस किया है। साथ ही साथ ये प्रीवियस ईयर का मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन। आरटीई कौन सी धारा आई सॉरी आरटीई की कौन सी धारा शिक्षक के कर्तव्यों से संबंधित है? सो, धारा जो 24 है यानी सेक्शन 24 जो है आरटीई का, वो डील करता है from the duties of teacher, जो टीचर हैं उसके क्या कर्तव्य होते हैं। पूर्व प्राथमिक शिक्षा ग्रहण करने की उचित आयु क्या होती है? सो स्टूडेंट्स, इसकी आयु होती है दो से छः वर्ष। किस वर्ष संसद के अधिनियम द्वारा अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को एक वैधानिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया था? इसका आंसर है आपका सन 1987, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। प्रौद्योगिकी संवर्धित शिक्षण के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम एनपीटीईएल की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए एमएचआरडी ने 2003 में शुरुआत की गई थी। यानी कि जो आपका नेशनल प्रोग्राम फॉर टेक्नोलॉजी है, ठीक है, उसने एमएचआरडी की शुरुआत की, एमएचआरडी के द्वारा उसे शुरू किया गया था, ठीक है। क्यों किया गया था, क्या कारण था? एनपीटीईएल को शुरू करने का? सो स्टूडेंट्स, इसका कारण था आपको इंजीनियरिंग की शिक्षा जो है वो प्रोवाइड करना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, which is engineering education. Now students, question number twenty पे हम लोग आ चुके हैं। कौन सिफारिश करता है कि यूजीसी, एनसीईआरटी, निपाह आदि जैसे राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों को मजबूत किया जाएगा ताकि वे राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली को आकार देने में सक्षम हो सकें? सो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो आंसर है वो आपका कोठारी आयोग था। मुझे उम्मीद है कि अभी तक आपके सारे आंसर्स अच्छे जा रहे होंगे। अब चलते हैं ट्वेंटी फर्स्ट पे। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के उद्देश्य क्या हैं? यहाँ पे आपको कुछ उद्देश्य दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें से कौन-कौन से उद्देश्य राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा के अभियान के उद्देश्य हैं। चौदह से अठारह वर्ष तक के सभी बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना, वर्ष 2020 तक शत प्रतिशत माध्यमिक शिक्षा का लक्ष्य प्राप्त करना, दूर दराज के क्षेत्रों के छात्रों के लिए रेजिडेंसी स्कूल प्रदान करना, या फिर उपरोक्त सभी। सो स्टूडेंट्स, इसका जो आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि वर्ष 2020 तक शत प्रतिशत माध्यमिक शिक्षा का लक्ष्य प्राप्त करना इसका उद्देश्य था। चलिए, भारत में जो नैक है, नैक जो है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? विश्वविद्यालयों की स्थापना करना, विश्वविद्यालयों का मूल्यांकन करना, विश्वविद्यालयों को मान्यता देना, विश्वविद्यालयों को वित्त पोषण देना। सो स्टूडेंट्स, ये बहुत ही आसान आंसर है। इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है कि जो नैक है उसका काम होता है विश्वविद्यालयों का मूल्यांकन करना। राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी कि आपका जो एस सी ई आर टी है उसके व्यापक कार्य क्या हैं? सो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 23 जो है इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार साल की अवधि के एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रमों का डिज़ाइन और विकास करना, ये है इसका काम। सो ट्वेंटी थर्ड का आंसर क्या है आपका? Option number A.
राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी की जो स्थापना है वह कब की गई थी? सो स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी की जो स्थापना है वह की गई थी इन द ईयर 1963 में। सो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। विद्यालय में पोषण युक्त भोजन उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? इसका क्या आंसर है कि जो बच्चे हैं उन्हें पोषण युक्त भोजन मिले, उसके लिए कौन सी योजना है? उसके लिए आपकी मिड डे मील की योजना है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये आंसर पता होगा। स्कूल में छात्रों की संख्या बढ़ाने के उद्देश्य से कौन सी योजना नहीं चलाई गई है? क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर है मिड डे मील योजना, क्योंकि इसका उद्देश्य छात्रों की संख्या बढ़ाना नहीं है। बाकी की जो तीन योजनाएं हैं इनका उद्देश्य छात्रों की शिक्षा, अ, संख्या को बढ़ाना है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो शिक्षा का अधिकार है वह एक मौलिक अधिकार है? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अनुच्छेद 21 ए। ये तो जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, इसको तो आपको वैसे भी याद कर लेना है। अध्यापक शिक्षा के पाठ्यक्रम की क्रियान्वयन की जिम्मेदारी प्रत्यक्षता किसकी है? इसका आंसर है आपका एनसीईआरटी की। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 29 में। भारत में राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद एनसीटीई की स्थापना निम्नांकित में से किस उद्देश्य से की गई थी? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर होगा शिक्षक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करने के उद्देश्य से। शैक्षणिक अवसरों की समानता की अवधारणा का निहित अर्थ क्या है? Question number thirty. Question number thirty का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि विद्यार्थियों को उनके योग्यता अनुरूप संसाधनों को उपलब्ध कराना। जिला शैक्षणिक एवं प्रशिक्षण संस्थान डाइट की स्थापना किस शिक्षा नीति के तहत की गई थी? स्टूडेंट्स, डाइट की जो स्थापना है वह शिक्षा नीति 1986 के तहत की गई थी। भारत में राष्ट्रीय शिक्षा पाठ्यक्रम फ्रेमवर्क 2009 यानी कि एनसीएफटीई किसके द्वारा तैयार किया गया था? एनसीएफ 2009 जो है वो तैयार किया गया था नैक के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ था? शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है वह लागू हुआ था आपका 1 अप्रैल 2010 को।
सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब की गई थी? सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत की गई थी वर्ष 2001 में। उसके बाद आपको बेमेल को बाहर करना है, यानी कि इसमें से जो ऑड है उसको हटा देना है। क्वेश्चन नंबर 35 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राजस्थान यूनिवर्सिटी। बाकी के बाकी जो है वो एक दूसरे से मिलते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना कब हुई थी? So students, question number 36 जो है इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ईयर 1953 में आपके विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई थी। भारत में पहला खुला विश्वविद्यालय कब स्थापित किया गया था? सो स्टूडेंट्स, भारत में पहला खुला विश्वविद्यालय सन 1987 में स्थापित किया गया था। इस वाले का आंसर आप एक बार चेक कर लेना, हो सकता है इसमें कुछ गड़बड़ हो। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम पहुंच चुके हैं अपने क्वेश्चन नंबर 38 पे। निम्नलिखित में से किसके पास मुक्त दूरस्थ शिक्षा पाठ्यक्रमों को मान्यता देने का नियामक संस्था है? क्वेश्चन नंबर 38 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यूजीसी। किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, यानी कि 6 से 14 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों के लिए शिक्षा का जो अधिकार है वह एक मौलिक अधिकार है। आरटीई 2009 शिक्षकों के लिए कितने कार्य घंटों का निर्देश देता है? सो, जो आरटीई 2009 है वह शिक्षकों के लिए 45 घंटे कार्य का निर्देश देता है। नई शिक्षा नीति 2020 से देखो क्वेश्चन आया हुआ है, तो मैं छात्रों के मूल्यांकन हेतु जो मानक निर्धारण निकाय के रूप में स्थापित की जाने वाली जो संस्था है वह क्या है या होगी अभी? सो, 41 का आंसर ऑप्शन नंबर ए है, उस संस्था का नाम है आपका परख। प्रशिक्षण क्वेश्चन नंबर 42 क्लियर नहीं है, बट स्टिल मैं इसका आंसर आपको बताना चाहती हूँ। इसका आंसर था आपका किलपैट्रिक। ओके, आरटीई 2009 के तहत निजी विश्व निजी विद्यालय निर्बल समुदाय के बालकों के लिए कितने प्रतिशत स्थान आरक्षित करने का प्रावधान है? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 25%। शिक्षा को समवर्ती सूची में कौन से संविधान के संशोधन के द्वारा शामिल किया गया था? तो इसे शामिल किया गया था संविधान के 42वें संशोधन के द्वारा, यानी कि इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
भारत में शिक्षक शिक्षा की नियामक संस्था क्या है? यानी कि जो शिक्षकों की शिक्षा पे काम करती है वो है आपकी NCTE। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, जब देखो तब ये हर पेपर में उठ के आ जाता है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किससे जुड़ा हुआ है स्टूडेंट्स? ये जुड़ा हुआ है आपका प्राथमिक शिक्षा से। प्रीवियस ईयर में बहुत बार करवाया है मैंने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस में भी आपको काफ़ी बार करवाया है। भारत में शिक्षा को समवर्ती सूची में कब लाया गया? सो स्टूडेंट्स, भारत में शिक्षा को समवर्ती सूची में सन 1976 में लाया गया था। अब क्वेश्चन नंबर 48, जब मैंने इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो में लास्ट में ये बोला था कि एनईपी 2020 को पढ़ लेना, तो कितने बच्चों ने पढ़ा था? क्योंकि एनईपी 2020 से मुझे लगा ही था कि ये वाला क्वेश्चन आएगा और वो उठकर आया भी है। सेम क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस में। सो स्टूडेंट्स, 48 का जो आंसर है वो है सी, यानी कि 5 3 3 4, ठीक है, यानी कि शुरू के 5 साल बच्चे के रहेंगे, फिर 3, फिर 3 और फिर 4, इस तरह से पढ़ाई होगी। जैसे अभी ten plus two plus three है वैसे अब तो नहीं है, 2020 की नीति लागू ऑलमोस्ट हो ही गई है। भारत में यूजीसी द्वारा प्रकाशित सूची में शामिल केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि 56। शिक्षा जो 3 से 6 वर्ष की आयु के बच्चों को दी जाती है वह कौन सी शिक्षा होती है? सो स्टूडेंट्स, वह शिक्षा होती है पूर्व प्राथमिक शिक्षा। अभी तक हमने अपने पूरे के पूरे 50 क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। किसी भी क्वेश्चन में अगर डाउट होगा तो कमेंट करके बताना, अदरवाइज ऐसे ही राइट ऑप्शंस को देखते चले जाओ। क्वेश्चन नंबर 51 जो है उसका आपका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 2017 में। एनआईओएस, ठीक है, एनआईओएस स्कूल्स होते हैं, उनका फुल फॉर्म क्या होता है? उसका फुल फॉर्म होता है national institute of online schooling. राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? इसके अध्यक्ष हैं सैम पित्रोडा। क्या है? सैम पित्रोडा। एनसीटीई के अध्यक्ष कौन है? इसके अध्यक्ष हैं प्रोफेसर पंकज अरोड़ा। राष्ट्रीय परामर्श दशा मिशन किसके द्वारा लागू किया गया? क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एनसीटीई के द्वारा।
उच्च शिक्षा में वर्तमान नामांकित अनुपात कितना है? जो बच्चे हैं वो कितने प्रतिशत जो बच्चे हैं वो उच्च शिक्षा में जाके एडमिशन लेते हैं, वो है आपका 28.4। लर्निंग दी ट्रेजर विदिन किस रिपोर्ट को कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 57 का आंसर ऑप्शन नंबर सी है, डेलर्स रिपोर्ट को। सार्थक प्रोग्राम जो है वह कब लॉन्च किया गया था? सार्थक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था 29 जुलाई 2020 को। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय किस प्रकार का विश्वविद्यालय है? सो स्टूडेंट्स, वह है एक केंद्रीय विद्यालय। डीईबी का पूर्ण रूप क्या है? डीईबी जो है इसका पूर्ण रूप है distance education bureau. NEP 2020 की मसौदा समिति जो थी उसके अध्यक्ष कौन थे? उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर के कस्तूरी रंगन। एनईपी 2020 को लागू करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? उसे लागू करने वाला प्रथम राज्य आपका कर्नाटक है। स्किल इंडिया मिशन का लक्ष्य 300 मिलियन नवयुवकों तक पहुंचना था। कब तक? कब तक उसे पहुंचना था? उसे पहुंचना था 2022 तक। भारत में कितने रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन हैं? सो स्टूडेंट्स, भारत के अंदर टोटल 5 रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन हैं। सर्व शिक्षा अभियान की प्रगति की निगरानी के लिए 2017 में कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया था? 2017 में शगुन पोर्टल लॉन्च किया गया था। नैक का फुल फॉर्म बताओ। फिर से रिपीट कर दिया क्या इन्होंने क्वेश्चन? नहीं, वो दूसरा था। चलो, नैक का जो फुल फॉर्म है वो है आपका national assessment and accreditation council. NAAC प्रत्यायन मूल्यांकन गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करती है। जो नैक है वह किसकी गुणवत्ता को सुधारने की दिशा में काम करती है? ऑप्शन नंबर सी यानी कि शिक्षा की गुणवत्ता में। निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षणिक नियोजकों और प्रशासकों को प्रशिक्षण देने वाली एक स्वायत्त संस्था है? इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि एनसीईआरटी। निष्ठा योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? जो आपकी निष्ठा योजना है वह प्रारंभ की गई थी ministry of human resource development, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा।
Now students question number 70, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद की स्थापना के लिए सुझाव सर्वप्रथम किस आयोग के द्वारा दिया गया था? इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के द्वारा दिया गया था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पे। क्वेश्चन नंबर 71 जो है उसमें आपसे पूछा है किस राज्य में देश के सर्वाधिक राज्य विश्वविद्यालय स्थित हैं। सो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का आंसर जो है वह मुझे नहीं मिल रहा था। अगर आपको क्वेश्चन नंबर 71 का आंसर पता है तो नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए 72 जो क्वेश्चन है उसमें आपसे पूछा है आरटीई 2009 का जो प्रावधान है वह कहाँ लागू नहीं होंगे। सो स्टूडेंट 72 जो क्वेश्चन है इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी में लागू ये नहीं होंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार किस वर्ष तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता 4 वर्षीय एकीकृत बीएड डिग्री का होना अनिवार्य किया गया है? 73 का जो आंसर है वो है आपका, अ, 73 का आंसर है, सॉरी, ऑप्शन नंबर डी 2030 तक। ठीक है, आपने सुना भी होगा लोग कह रहे हैं कि 2030 के बाद जो है 4 साल की बीएड हो जाएगी। सो, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में कितने अध्याय हैं और कितनी धाराएं हैं? क्वेश्चन नंबर 74 बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसके अंदर का जो आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 7 chapters, 38 sections and 1 schedule. So students, option number C जो है क्वेश्चन नंबर 74 का आंसर है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में पहली बार संशोधन कब किया गया था? सो, शिक्षा के अधिकार अधिनियम में पहली बार जो संशोधन है वह किया गया था सन 2012 में। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में कहा, कहा गया है कि एक शिक्षक निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य निभाएगा? इन चारों में से शिक्षक कौन सा कर्तव्य निभाएगा? Question number 76। So students, question number 76 का आंसर उपरोक्त सभी है, यानी कि वह स्कूल जाने में नियमितता और समय पर पाबंदी बना के रखेगा, पाठ्यक्रम का संचालन पूरा करेगा, एक तय समय में पाठ्यक्रम पूरा करना उसका उद्देश्य होगा। शिक्षा के व्यवसायीकरण में माध्यमिक शिक्षा आयोग का क्या सुझाव है? क्वेश्चन नंबर 77 का आंसर भी उपरोक्त सभी है, यानी कि शिल्प और विविध कार्यों का प्रबंध करना, माध्यमिक स्कूलों में कृषि की शिक्षा, बहुउद्देशीय विद्यालयों की स्थापना।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में किस वर्ष संशोधन किया गया था? राष्ट्रीय शिक्षा नीति में संशोधन सन 1992 में किया गया था। नैक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये तो गैस करना बहुत ही आसान है। उसका जो मुख्यालय है वह स्थित है आपका बेंगलुरु में। ओके, निम्नलिखित में से किस संस्थान की स्थापना स्कूली शिक्षा तथा शिक्षक प्रशिक्षण के गुणात्मक सुधार के लिए की गई थी? क्वेश्चन नंबर 80 का आंसर है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी की स्थापना स्कूली शिक्षा और शिक्षक प्रशिक्षण में गुणात्मक सुधारों के लिए की गई थी। एनसीआर, एससीईआरटी को कब इस्टेब्लिश किया गया था? सो स्टूडेंट्स, जो आपका एससीईआरटी है उसे इस्टेब्लिश किया गया था in the year 1988। If you have any doubt in this question आप उसे गूगल कर सकते हैं। भारत में शिक्षक शिक्षा से जुड़े ज्वलंत मुद्दे कौन-कौन से मुद्दे हैं जो भारत में शिक्षण शिक्षा से संबंधित हैं? उपरोक्त सभी मुद्दे हैं। सक्षम शिक्षकों का चयन की समस्या, शिक्षक प्रशिक्षण के लिए प्रदान की गई छोटी समय अवधि की समस्या और छात्र शिक्षक जो हैं उनमें अक्षमता। आरटीई 2009 में किस शिक्षा पर बल दिया गया? आरटीई 2009 में समावेशी शिक्षा पर बल दिया गया। आरटीई एक्ट में इसमें से कौन सा प्रावधान नहीं है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बच्चों को शारीरिक दंड देने का। 6 से 14 वर्ष की आयु तक मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का दायित्व किसका है? इसका उत्तर है आपका केंद्र और राज्य सरकार दोनों का ही दायित्व है। नई शिक्षा नीति 2020 में शिक्षक को किस कक्षा तक मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा पढ़ने पर जोर दिया जाएगा? कक्षा 5 तक। जब आप एनसीएफ देखोगे और new economic, new education policy देखोगे तो आपको बहुत सारी नई चीज़ें पता चलेंगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर उस पर कोई वीडियो बना हो तो वो आपको ज़रूर देखना चाहिए था एग्ज़ाम से पहले, बट स्टिल अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, आपके आगे वाले एग्ज़ाम्स में काम आएगा। भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की जो मांग है वह सर्वप्रथम किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार उच्च शिक्षा संस्थानों में सकल नामांकन अनुपात यानी कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को कितना प्रतिशत बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है? यानी कि इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, 50% बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है। 2020 में एमएचआरडी के द्वारा क्या डिमांड किया गया था? ठीक है, 2020 में किस, थोड़ा सा मिसप्रिंट है। क्वेश्चन नंबर 89 का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है, बुनियादी साक्षरता पर आधारित राष्ट्रीय mission, national mission on basic literacy and numeracy. RMSA किस वर्ष शत प्रतिशत सकल नामांकन दर प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 2020 में। बहुउद्देशीय विद्यालय खोलने का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? मुदालियर कमीशन ने। आरएमएसए का जो कार्य क्षेत्र है वह क्या है? इसका कार्य क्षेत्र है माध्यमिक शिक्षा देना। डेलर्स आयोग के सीखने के किस स्तंभ में व्यवहारिक कौशलों पर जोर दिया गया है? इसका आंसर है करके सीखना, ठीक है, लर्निंग टू do. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को कब घोषित किया गया था? सो स्टूडेंट्स, इसे घोषित किया गया था 29 जुलाई 2020 को। डेलर्स आयोग के अनुसार 21वीं शताब्दी शिक्षा के कितने स्तंभ होंगे? यानी कि डेलर्स की जो आयोग है उसके अनुसार उसने क्या कहा कि 21वीं शताब्दी में जो शिक्षा है उसके कितने स्तंभ होंगे? इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 4 स्तंभ। डेलर्स आयोग की रिपोर्ट जो है वह कब प्र-, आ, क्या नेम था, किस नाम के तहत वह प्रकाशित हुई थी? सो वह प्रकाशित हुई थी सीखना आंतरिक खजाना के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका 97, वो यहाँ पे दिख नहीं रहा है क्लियरली, बट 97 जो क्वेश्चन है उसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है। अगर आपके पास क्वेश्चन पेपर होगा तो आप देख पा रहे होंगे। सन 1990 में सबके लिए शिक्षा विषय पर विश्व कॉन्फ्रेंस का कहाँ आयोजन किया गया था? इस क्वेश्चन का आंसर आप नीचे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, कहीं से भी ढूंढ के लाओ। उच्च शिक्षा को स्वशोषित स्ववित्त पोषित बनाए जाने का प्रस्ताव सर्वप्रथम किस कमेटी के द्वारा पारित किया गया था? इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा डाउट था, इसीलिए मैंने इसका आंसर नहीं लगाया है, बट स्टिल मैं आपको चलो 98 का आंसर बता देती हूँ तो वो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। 98 का आंसर थाईलैंड है, ऑप्शन नंबर सी है। 99 का आप ढूंढ लेना। लास्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं है? इसका आंसर है आपका बीटेक एड। बीटेक जो एजुकेशन है वो वाला एनसीटीई द्वारा नहीं है क्योंकि ये बाकी के हैं।
सो स्टूडेंट्स, हमने डिस्कस करे अपने टोटल 100 क्वेश्चंस। इसी तरह के और वीडियोस के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि चैनल पे हम बीएड के जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनको भी प्रिपेयर करवाते हैं। इसीलिए मैं बार-बार कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो।